Prime Time में हम बात करेंगे कि क्या कॉपीराइटर नेता पैदा कर सकते हैं, छवि बनती कैसे है। हमारे साथ Dilip Cherian साहब हैं, इनका लंबा इसमें अनुभव रहा है। आप नरेश गुप्ता आपके बगल में मैनेजिंग पार्टनर हैं, आप बैंग इन द मिडिल, और आप शाइनिंग इंडिया कैंपेन से भी आप जुड़े रहे हैं। नलिन कोहली बीजेपी के युवा नेता हैं, जिन्होंने अभी दिल्ली के प्रचार के समय रेडियो एफएम पर इनकी आवाज़ गूंजती थी, तो और इसलिए इनका थोड़ा बहुत तो व्यक्तिगत अनुभव भी है। संजय झा हैं, प्रवक्ता हैं Congress पार्टी के, और बनारस से हमारे साथ हैं, डीन है research and development school of management sciences के आलोक कुमार। आपको हमने इसलिए बुलाया कि आपकी एक गूगल करते समय हमने एक रिसर्च पेपर पढ़ी थी, इसलिए आप यहाँ हाजिर हैं हिंदी में बहस के लिए। रिसर्च पेपर आपने अंग्रेजी में लिखा था, खैर कोई बात नहीं। चेरियन साहब, मैं आपसे पहले, मतलब नेताओं के पास जाने से पहले मैं आपको एक टिप्पणी चाहता हूँ त्वरित, कि क्या राजनीति आज के ज़माने में एक प्रोडक्ट है जिसे विज्ञापन के जरिए पैकेज करके लोगों तक बेचा जा सकता है, या राजनीति नहीं, नेता एक प्रोडक्ट है,
राजनीति एक प्रोडक्ट है।
राजनीति एक प्रोडक्ट।
और राजनीति में कई लोग सोचते हैं कि सिर्फ नेता को बेच के हम जीत सकते हैं, और कई सोचते हैं कि नेता हमारे पास शायद है नहीं, या नेता आगे आने के लिए उम्मीद उम्मीद करते हैं पर तैयार नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
पर आ, राजनीति एक प्रोडक्ट है और और जो हमारे वोटर है वो एक कंज्यूमर बन गया, और इस खेल में अब सब शामिल है, क्योंकि हर पार्टी
अब है, हाँ। हम्म। हम्म। तो उससे चंदा लेके उसको कंज्यूमर बना दो केबल टीवी की तरह।
एब्सोल्युटली हाँ, और अगर चंदा नहीं दे रहे तो टीवी के सामने बैठे हैं और वहां चंदा मिल रहा है उनको, तो उनको क्या है, ये अनुभव या नहीं है कि हमें क्या एक्सपीरियंस होगा।
अच्छा। हाँ। हाँ, ठीक है। पर चंदा तो गांधी जी भी लेते थे, चार आने की सदस्यता तब भी होती थी,
सिर्फ देखिए, हाँ। चंदा लाने में ले, लेने में हाँ उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
सदस्यता का फॉर्म होता था। हाँ।
प्रॉब्लम यह है कि अगर वोटर जो है वो कंज्यूमर बन जाए तो उनका जो उम्मीद है वो शायद सिर्फ मार्केट तक ही सीमित होता है, और उससे फायदा कई पार्टीज को होता है, कई पार्टीज।
हाँ। हम्म। हम्म। मतलब एक एक इस दुनिया से जुड़े होने के नाते और ऐसी योजनाओं में आप शामिल रहे ही होंगे, आप सचमुच मतदाता को एक उपभोक्ता के रूप में टारगेट करते हैं कि ये हमारे प्रोडक्ट जो एक नेता है उसको कैसे कंज्यूम करेगा, उसका उपभोग करेगा।
हाँ जी, एक्चुअली जो है, जो भी मैसेजिंग करता है, जो भी मैसेजिंग करता है, मैं तो एडवर्टाइजिंग नहीं करता हूँ, पीआर करता हूँ, और उसी में मैसेजिंग में हमें सिर्फ ये देखना है कि जो जिस जिनको आप दे रहे हैं उनके लिए कुछ मांग है कि नहीं, और वो किस लिए है, वो हंगर किस चीज के,
हाँ, एक ही बात हो गया, उसका दूसरा स्टेप। हाँ। अच्छा, उनके लिए मांग है कि नहीं, लेकिन क्या विज्ञापन के जरिए वो मांग पैदा की जा सकती है?
वो भी करते हैं, क्योंकि अगर वो नहीं किया तो क्रिएटिविटी क्या है?
हाँ, क्रिएटिविटी क्या है?
सिर्फ जैसे क्रिएटिविटी आप इलेक्शन मैनिफेस्टो में देखते हैं, उसी क्रिएटिविटी को हम ट्रांसलेट करते हैं मार्केटिंग में।
हाँ, उसको आप मैनिफेस्टो को आप कुछ और बना देते हैं, जैसे जैसे हम खबर को कभी कभी कुछ और बना देते हैं।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
ठीक है तनेजा साहब, एक जैसे मैंने बताया कि चुनाव अभियान में आ, आ, कामयाबी और आ, नाकामी दोनों के अनुभव हैं प्रचार के। मतलब कोई आपका जैसे शाइनिंग इंडिया का उदाहरण दिया जाता है कि वो एक नाकाम उदाहरण है, ठीक है।
बिल्कुल।
लेकिन अभी राहुल गांधी के संदर्भ में अभी नरेंद्र अरुण जेटली जी का बयान है, वो मैं नलिन के लिए पढ़ूंगा। उन्होंने कहा, अभी जो कह रहे हैं कि अगर मांग नहीं है तो आप क्रिएट नहीं कर सकते, करना पड़ता है आपकी, लेकिन तब अटल बिहारी वाजपेयी की मांग तो थी ही, फिर विज्ञापन ही क्यों भारी पड़ गया, फिर वो क्यों नहीं क्रिएट कर सका उस मांग को एक बड़े और बड़े मांग में बदलने में? ये जो नाकामी होती है उसको मैं समझना चाहता हूं।
ये इतना
हाँ, इतना सिंपल नहीं है।
ये इतना सिंपल नहीं है, ये बड़ा एक सही बात है कि आज की तारीख में नेता और पॉलिटिकल पार्टीज दोनों एक प्रोडक्ट बन गए हैं, और ये ये भी सही बात है कि एक बहुत हद तक आप विज्ञापन के द्वारा इनको आप बहुत दूर तक ले जा सकते हैं, लेकिन किसी भी प्रोडक्ट की तरह उसके अंदर एक अपील होना बहुत जरूरी है।
हाँ हाँ, हम्म, दोनों प्रोडक्ट हैं। अच्छा, हाँ। हाँ, हाँ, अपील, हाँ,
आप एक टूथपेस्ट को लेते हैं और उसको आप एडवर्टाइज करते हैं और बोलते हैं कि मैं आपके दांत मजबूत बनाऊंगा, जिस दिन <laughs> बिल्कुल, पर जिस दिन आपके दांत में पर जिस दिन आपके दांत में तकलीफ आई उस दिन आप बोलते हैं कि इस टूथपेस्ट में थोड़ी तकलीफ है, मुझे कुछ और चाहिए।
हम यहाँ नेता की बात कर रहे हैं, सामान की नहीं। हाँ खैर, पर आप सामान के जरिए नेता को समझा रहे हैं, ठीक है। हाँ हाँ हाँ,
पर वो आप कर सकते हो क्योंकि वो एक टूथपेस्ट है, वो आप हर महीने खरीदते हो।
राइट, ठीक है,
यहां तो चुनाव हुए, उसके बाद में मेरा ना उस नेता से कोई लेना देना है, ना उस नेतागिरी से कोई लेना देना है।
हाँ,
तो आप चले गए अपना काम करने, वो जो कंज्यूमर जिससे हम बात कर रहे हैं वो चले गए अपना काम करने।
हम्म, ठीक है,
तो इशू सारा ये है कि उस छोटे से टाइम में जो उसका विंडो है जिसके अंदर वो देख रहा है नेता को या पॉलिटिकल पार्टी को, उस छोटे से विंडो के अंदर आप कितनी दूर तक और कितना ज्यादा उसको बोल सकते हो ये कि हम वो हम हमारे पास में कुछ मुद्दे हैं, हमारे पास में एक विजन है, हमारे पास में एक एजेंडा है और उसको हम आगे ले जाना चाहते हैं।
हाँ, ओ ओ, हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है। पर आपने एक अपील की बात की, इससे पहले कि मैं आपसे माफी मांगूं कान पकड़ के, मैंने नरेश गुप्ता की जगह नरेश तनेजा का, आप टोक सकते थे, ऐसी कोई बात नहीं, हो जाती है मुझसे भी गलती, होनी भी चाहिए।
चलेगा,
तो मैं ये कह रहा हूँ कि आपने अपील की बात की, फिर ये इस पैमाने से भी हम कैसे देखें?
बिल्कुल।
मतलब एक नेता में आज के कहा जा रहा है कि उसमें अपील नहीं है, अटल बिहारी वाजपेयी में तो भले ही वो राजनीति में नहीं, तब भी कहा जाता है कि उनमें आज भी किसी भी नेता की तुलना में ज्यादा अपील है। तो वो अपील फैक्टर, विज्ञापन क्या उसको आ, कर पाया क्या, क्यों फेल हो गया फिर वो?
कुछ हद तक रीजनल इंबैलेंसेस होते हैं, तो कई बार कुछ एक एरिया में बहुत पॉपुलर होते हैं, कुछ दूसरे एरिया में बहुत पॉपुलर होते हैं।
हम्म, हाँ, ठीक है, हम्म, ठीक है, हाँ, हम्म,
कई बार वो पूरी लड़ाई एक एरिया में तो बहुत अच्छे से लड़ ली जाती है, लेकिन किसी और एरिया में वो लड़ाई उतने अच्छे से नहीं लड़ी जाती है जितनी लड़ी जानी चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो कई बार उस चीज के अंदर भी काफी फर्क पड़ जाता है।
हम्म,
अब स्पेसिफिकली अटल बिहारी जी के टाइम पे जब ये कैंपेन हुआ था पूरा, तब शायद, और मेरे को नहीं लगता कि सिर्फ विज्ञापन उसके अंदर एक रीजन था जिसकी वजह से पार्टी हारी, लेकिन उसमें कई सारे और भी कारण रहे होंगे।
हम्म, ठीक है, और भी कई, हाँ, हम्म, हम्म,
विज्ञापन क्या कर सकता है? आपको ये बता सकता है कि एक बहुत अच्छा नेता आपके सामने है जिसका आप चुनाव करिए।
हाँ, ठीक है,
उसके बाद में बहुत कुछ करना पड़ता है पार्टी मशीनरी को, इलेक्ट्रेट को और एक पूरे जनरल पब्लिक ओपिनियन को।
हम्म। हम्म।
आज की तारीख में जो दिल्ली में चुनाव हुआ मान लीजिए, उसके अंदर एक हवा बनी और एक हवा एक मुद्दे के ऊपर इतनी बड़ी बनी कि लोगों ने यह देखना छोड़ दिया कि उनके इलाके में नेता कौन है।
ठीक है ठीक है हाँ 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 ठीक है ठीक है। पर चेरियन साहब एक जल्दी से, ये हवा जो है ये भरमाना है या इन्फॉर्म करना, जानकारी देना है लोगों का?
देखिए
तो हमारी राजनीति में भरमाना एक बहुत ही अच्छी कारगर तरीका है। भरमा दीजिए किसी भी मुद्दे पे कि जो पता ही नहीं चले कि सवाल कहाँ से शुरू हुआ था।
इसके इस नहीं नहीं इसके अलावा एक और चीज है, जो हवा चलती है वो सिर्फ इस वजह से कि एक इश्यू उस टाइम सबके मन में कुछ दिन से है और वो इश्यू नेता ने पकड़ लिया ठीक से।
हम्म हम्म होता है, हाँ, पकड़ लिया है, ठीक है, तो वो वहां से फिर वो हवा बनने लगता है।
एब्सोल्युटली।
नलिनी, ये आ, आ, अरुण जेटली ने जो एक ब्लॉग लिखा था कि जो Congress पार्टी के अभी विज्ञापन आ रहे हैं, उन्होंने एक बात कही कि आम तौर पे ये एक अपेक्षा की जाती है कि जब चुनाव की अधिसूचना जारी हो जाएगी तब प्रचार जोर पकड़ेगा और मार्च के आखिर से एक अंदाज़ा वो व्यक्त कर रहे हैं कि प्रचार होगा और फिर अप्रैल मई में चलेगा और किसी भी पार्टी को जब वो पर्चा भर देगा तो दो हफ्ते होंगे, उससे ज़्यादा होगा। लेकिन Congress जो है इस वक्त टीवी, प्रिंट और बाहर से उसने विज्ञापनों से पाट दिया है, ठीक है। अब वो ये भी कह रहे हैं कि विज्ञापन तो सिर्फ बिकने वाले उत्पाद का ही प्रचार कर सकता है, वो छवि बनाने के प्रयास कर रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बिल्कुल ऐसा नहीं करते होंगे।
नहीं, इस पर आने से पहले दो तीन मैं क्या अभी तक चर्चा जो चल रही थी रवीश भाई, हाँ मैं उस पर दो तीन विषय कहना चाहूंगा।
हाँ, आप कह लीजिए, कह लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। हाँ,
देखिए, आप उसे जब आप एक सिर्फ प्रोडक्ट और उसकी अपील के दृष्टि से पूरा जब डिस्कशन कर रहे हैं हम लोग, तो मुझे लगता है वो नैरो है, लिमिटेड है।
हम्म हम्म ओ, तो आपको अच्छा नहीं लगा।
नहीं, नैरो है, लिमिटेड है, क्योंकि राजनीति जो है वो एक प्रोसेस है, प्रोडक्ट से बहुत ज्यादा।
हाँ, नैरो लिमिटेड है। हम्म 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 प्रोडक्ट भी एक प्रोसेस है, नया टूथपेस्ट आ जाता है, फिर नया का दूसरा टूथपेस्ट आ जाता है, हाँ, नमक वाला आ जाता है।
ये एक डायनेमिक प्रोसेस है और उसमें बदलती हैं चीजें। नहीं, फिनिश्ड नहीं, नहीं फिनिश्ड हो जाता है। मैं प्रोसेस इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इसमें आप एक पहलू जो बात कर रहे हैं वो सिर्फ एडवर्टाइजिंग का कर रहे हैं, प्रचार कि हमारी जानकारी है।
एडवर्टाइजिंग, प्रचार दोनों।
लेकिन इसे अगर इसको मैं मान लूं पूर्णता में, तो उसमें यह हो गया रवीश जी, और कोई वैल्यू नहीं है।
हाँ, हम्म
क्योंकि देखिए बेसिक पॉइंट क्या है कि आपको जोड़ना पड़ता है अपने आप को व्यक्ति से।
हम्म
विचार एक पहलू है, लेकिन वोट आना, बूथ तक पहुंचना, आपके जो ऑर्गेनाइजेशनल काम लगातार चलते हैं, पांच साल के लिए चलते हैं एक चुनाव से पहले, तो ये सारे जो है उसमें कोई, इसमें आप देखेंगे एडवर्टाइजिंग नहीं होती या कुछ नहीं होता, काम लगातार हो रहा है, संपर्क हो रहा है।
हम्म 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 हाँ, हम्म हम्म हम्म
तो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। इसका एक पहलू इसलिए बढ़ चुका है शायद एडवर्टाइजिंग का, क्योंकि अगर आप देखेंगे बानवे से आज तक टीवी चैनल्स बहुत बढ़ गए, रेडियो स्टेशंस आपके बहुत आ गए एफएम में, न्यूज़पेपर्स जो है आ गए।
हम्म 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 बहुत बढ़ गए हैं, हाँ
तो मतलब अगर आप बाय रीच देखें तो अच्छा होर्डिंग्स, अच्छा मैं उस पर आ रहा था, सोशल मीडिया एक नया पहलू हो गया है, पंद्रह करोड़ लोग लगभग हैं जो मतलब बहुत एक्टिवली एंगेज्ड है।
हाँ, इस बीच में इंटरनेट भी है, वेबसाइट्स वगैरह हैं। हम्म ठीक है, ठीक है।
तो ये सारे पहलू हैं, तो अलग अलग आपके नेचुरली क्योंकि एक प्रोसेस है तो रणनीति के तहत अलग अलग होता है। लेकिन मूल बात जो है, जो अरुण जी ने अपने उठाया, अल्टीमेटली नेता, पार्टी, व्यक्ति हो, हमारे जैसे प्रधानमंत्री कैंडिडेट हो, वो किस आगे उम्मीद जो जगा रहे हैं या ट्रैक रिकॉर्ड की बात होगी।
नहीं, वही मैंने ओबामा वाला उदाहरण दिया कि कैसे एक एक नेता, एक प्रतिद्वंदी की एक कमजोरी को टैप किया गया और फिर उसको एक बड़ा किया गया और उसको एक
हाँ देखिए रवीश जी, मुझे लगता है जब से आप देखेंगे, जब सिविलाइजेशन है, अगर राजनीति की बात करें, युद्ध की बात करें, किसी भी स्तर पे करें, बिजनेस की बात करें, रणनीति जो है हमेशा वीकनेस आप है।
हाँ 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 तो रणनीति जायज है। नहीं, उस रणनीति में जैसे एक ये भी उदाहरण था कि उन्होंने बताया कि कितना पैसा खर्च किया आपसे अगर चंदा लिया है।
हाँ ठीक है, उन्होंने कहा हो देखिए ऐसा है
क्या हमारे नेता आज की स्थिति में है? मतलब ओबामा से पांच साल बाद चुनाव में जा रहे हैं 2008 के बाद तो हाँ
नहीं, इस पे देखिए ये प्रश्न लगातार आता रहा है और आरटीआई के तहत ये प्रश्न, हाँ नहीं, पिछले एक दो साल से ज्यादा बड़ा है।
हाँ छह साल बाद, हाँ हाँ
और अगर आप देखेंगे जैसे अभी हमारे आप वेबसाइट पे अगर जाएंगे भाजपा के, तो हम जो प्रोग्राम कर रहे हैं एक वोट एक नोट, उसमें टोटल ट्रांसपेरेंसी है।
हाँ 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 नहीं नहीं वो तो कर रहे हैं, वो नोट कहाँ खर्चा कर रहे हैं वो बताते हैं आप उसमें।
तो आपको थोड़ा, हाँ वो तो ओवरऑल हो जाता है कि अगर मैं आपसे अगर कहता हूं तो वही तो आपने अपने प्रोग्राम में शुरू में ही कहा कि जो आप इलेक्शन कमीशन के देते हैं डिटेल
हम्म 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 पर आप ये नहीं बताते हैं आप लोग कि इतना, मुझे कई बार लगता है कि आप सब विज्ञापन को या पीआर को बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है, है ना? लेकिन आप ये कभी आके नहीं बताते कि हाँ हमने इन कंपनी को हायर किया है, ऑफिशियली कभी नहीं कहते, इतना हमारा बजट है, इतना इस तरह की बात कभी नहीं कहते।
नहीं आता है,
बहुत सारी बातों को गलतफहमी है।
नहीं आपको गलतफहमी है, इसको मैं बिल्कुल गलतफहमी है, क्योंकि आप जो टोटल एक्सपेंस देखते हैं दो पार्ट होता है, जैसे होता है चुनावों में, एक होता है पार्टी के एक्सपेंस केंद्रीय स्तर पर।
हाँ हम्म नहीं नहीं वो वहां क्या जमा जमा करते हैं उससे मैं नहीं पूछ रहा हूं।
एक मिनट, नहीं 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 रवि जी देखो ये मैटर ऑफ डिटेल आपकी इच्छा है, मैं आपको बताने की बात कर देता हूं।
हाँ जो लोगों को बताने वाली बात है। हाँ हम्म
आप अभी जाकर जो पुराने अकाउंट्स थे पिछले चुनाव के डाल दीजिए, सार्वजनिक है वो तो।
नहीं नहीं अभी आप किसको हायर करेंगे या Congress किसको हायर करेगी ये आप क्यों नहीं बताते हैं, या उसका क्या बजट है?
वो तो एक मिनट, पहली बात आपसे मेरे कोई एक मिनट नहीं, मैं आपको नहीं, पहले इसमें आप एक गलती कर रहे हैं।
क्योंकि वो पैसा तो आप चंदा ही से कर रहे हैं ना, आपके पास तो है नहीं पैसा। हाँ।
आप मान रहे हैं कि जो चुनाव प्रक्रिया हो रही है वो टेंडर बेस्ड हो रही है, मतलब यहां पर एक रणनीति हो रही है, बन रही है, कोई ना कोई हायर होगा, किसी काम के लिए हायर होगा, नहीं गुप्त नहीं, वो तो बात बनी जाएगी जब तक प्रोसेस कंप्लीट नहीं होता है।
हाँ। हाँ उसको गुप्त रखना है, उसको गुप्त रखना है।
ये सवाल आज क्योंकि Congress पार्टी ने हायर किया, आप उनसे पूछ सकते हैं, हमारा तो प्रोसेस अंडरवे है, हमने तो कोई फाइनल किया नहीं है, सबको पता होता है क्योंकि एजेंसी, अरे आप एक मिनट, मैं आप मुझसे आप आइए दिल्ली पे, दिल्ली के चुनाव को मैंने हैंडल किया, उत्तर प्रदेश के कोई एजेंसी ही तो रिलीज करती है एड, न्यूज़पेपर का हो चाहे टीवी का हो मीडिया का हो, ये सारे जो है इसमें खर्च खर्च भी निकलता है।
ठीक है हाँ हाँ आप बताते हैं वैसे नहीं पता होता नहीं, आप बताते हैं। मैं ये हाँ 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 हम्म तो वो खर्च क्यों नहीं बताते हैं? जैसे मैं, मैं एक चीज देख रहा था कि मैं अब पता नहीं ये फाइनेंशियल एक्सप्रेस की खबर है कि जिसमें वो किसी आरटीआई पे ये 21 अक्टूबर 2013 की खबर है कि जिसमें वो आपको के बारे में बात होता है।
बताइए ना।
कई बार लोग कहते हैं कि आपको सभी संजय झा कहेंगे फिर आप खंडन कर देंगे, लेकिन उसमें यह भी है कि आरटीआई से जितनी जानकारी मिली है, ये आरटीआई बेस्ड स्टोरी है, हो सकता है गलत भी हो, कि उसमें यह है कि उन पत्रकारों को भी प्रचारित चिन्हित करना है जो मीडिया एम्बेसडर बन सकते हैं गुजरात के, है ना, या या दिल्ली में भी, या बिहार में भी या यूपी में भी, तो क्यों नहीं बताना चाहिए?
अच्छा चलो चलो, मैं इसका अच्छा एक मिनट एक मिनट, मैं इसका सीधा जवाब दूं।
मैं एक सवाल करूं, क्यों नहीं बताना चाहिए?
नहीं नहीं, एक मिनट, मैं आपको बताता हूं, और मुझे लगता है शायद ये अच्छा प्रश्न है, क्योंकि आज हमारे पास एक स्पष्ट रूप से अगर आप देखें तो आम आदमी पार्टी के साथ तो हुआ ही है।
हाँ हाँ। हाँ।
एक एंकर जो है कल तक जो न्यूट्रलिटी की बात कर रहे थे, आशुतोष आज एक मेंबर है।
हाँ, आपकी पार्टी में कोई राज्यसभा में नहीं गया था क्या कोई अखबार का एडिटर?
नहीं गए हैं बिल्कुल, बलबीर जी नहीं, अपने दीनानाथ मिश्रा जी गए थे, कई लोग गए हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ हाँ हाँ, तो फिर इस सवाल को कैसे देख रहे हैं आप?
नहीं, मैं इसलिए बोल रहा हूं, आप प्रश्न उठा रही है तो स्वाभाविक है, चलता रहा है।
अभी आप देखिए आपके राज्यसभा में कितने कितने पत्रकार राज्यसभा में, कभी आपने बहस की है क्या?
क्या किस पे?
तो बलबीर पुंज ने क्या किया था? अटल बिहारी वाजपेयी जब पत्रकार से राजनीति में गए थे तो क्या किया था?
शायद
छल किया था उन्होंने।
नहीं, आप नहीं, कोई छल नहीं किया था ना।
तो तो आशुतोष ने छल किया, क्या किया था आशुतोष ने?
मैं इसको इसलिए स्पष्ट कर रहा हूं कि ना ना, मैं बिल्कुल इसको कर रहा हूं कि इसको स्पष्ट रूप से करता हूं ना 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 ना, मैं आइए, अरे बिल्कुल मैं आपसे कह रहा हूं, आप एक बार प्रश्न रोकेंगे तो मैं जवाब दूंगा।
बलबीर पुंज ने, चंदन मित्रा ने या राजीव शुक्ला ने क्या किया? मैं जानना चाहता हूं आपसे। हाँ हाँ
मैं ये कह रहा हूं कि कल तक जो बिल्कुल स्वाभाविक रूप से कहते थे कि एक नेता जो है वो हमेशा प्रयोग करता है अपने नेतृत्व का अपने फायदे के लिए, आप अगर करते हैं तो इस इस चर्चा में इस चर्चा में आप पहले नहीं, आप मेरी बात सुन ली, नहीं नहीं, मैं इस पे जवाब दूंगा नहीं, क्योंकि आपने एक अपनी बात कही, मैं स्पष्ट कर रहा हूं, नहीं, मैंने मैं आपको सीधा मैं आपको सीधा नहीं, मैं भी भाग नहीं रहा, आप मेरा जवाब नहीं सुन रहे।
हम्म हम्म हाँ हाँ, तो क्या भाई आपके यहां जब पत्रकार गया है तो गलत नहीं है? नहीं ठीक है, मेरा इस पे विषय नहीं है, मैं इस पर और अलग से बहस कर सकता हूं। मैंने ये कहा कि क्या राजनीतिक पार्टियों को ये बताना चाहिए, इस पे मुझे जवाब दे दीजिए, मैं इस पर अलग से बहस कर लूंगा, मैं कोई भाग नहीं रहा हूं मैं इस पर। हाँ हाँ हाँ
मैं इसको स्पष्ट कह रहा हूं कि कोई दिक्कत नहीं है इसमें, लेकिन आप ये बात नहीं उठाकर कह सकते कि हम अलग हैं।
हाँ हाँ, वो आम आदमी पार्टी का लोग है नहीं, इसलिए मैं मैं उससे बात कर रहा हूँ, तो बताना चाहिए।
मैं इस बात को स्पष्ट कर रहा हूं, नहीं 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 नहीं, इसलिए मैं कह रहा हूं, मेरा इसलिए मैं इसलिए अपनी बात स्पष्ट रूप से रख रहा हूं।
चलिए सर, मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या बाहर के देशों में ऐसा बताया जाता है क्या कि हमने आपको हायर किया है या आपको हायर किया है, इतना बजट है, या ये सब चीजें आकलन पर होती हैं? तो ये गलत है ना कि कई बार हम पढ़ते हैं कि आपको आपने हजार करोड़ दे दिया, कई बार पढ़ते हैं Congress ने 500 करोड़ दे दिया। ये ये तो चंदे का पैसा है, वो तो अपना कमाते नहीं है, जो भी है जैसा भी हो, मैं बड़ा मायूस हो, पब्लिक समझ रही है कि कैसा पैसा है, लेकिन फिर भी है ना, क्या बाहर के देशों में बताते हैं?
नहीं नहीं, पहले तो चंदे, देखिए, ट्रांसपेरेंसी की लेवल्स बाहर के देशों से एक्चुअली कंपेरेबल है इस वक्त इंडिया में, और, और भी होना चाहिए, पर पर अभी तक तो जो है काफी आगे का, काफी आगे बढ़ चुका है और मेरे ख्याल में आगे बढ़ना भी है।
इंडिया में ठीक है, और भी होना चाहिए। हाँ हाँ, आ रहा हूं संजय जी, आ रहा हूं, बारी बारी बढ़ चुका है। तो आपको लगता है कि मेरा सवाल महत्वपूर्ण था, बताना चाहिए कि बताना चाहिए कौन सी एजेंसी हमने हायर की है या कितने का बजट है हमारा?
बट, ब, और ज, ज, जैसे नलिन ने कहा, दो अकाउंट्स होते हैं, जो पार्टी के ऑडिटेड अकाउंट्स होते हैं, उसमें तो दिखाना ही पड़ेगा, दिखाना ही पड़ेगा।
हाँ हाँ, वो तो उसमें तो जाता ही है चुनाव आयोग में, वो तो मैंने भी कहा कि उसमें तो कोई बहस नहीं है, क्योंकि अब
और हाँ,
चॉइस भी
पारदर्शिता सब कोई
उस
नहीं है,
ट्राई कर रहे हैं,
उस
चॉइस भी नहीं है,
चॉइस भी नहीं है, आपको
उस टाइम हाँ
चॉइस भी नहीं है, बिल्कुल।
कानून है तो देना पड़ेगा आपको, है ना। संजय जी, हम ये जानना चाहते हैं कि अरुण जेटली से ही आपका सवाल पूछा, एक तो जो यहाँ कहा गया है, आप भी उस दुनिया से आते जाते रहते हैं तो आप कह सकते हैं, उन्होंने कहा है कि आपने पहले इनकार किया था कि राहुल गांधी या Congress के प्रचार के लिए करोड़ों रुपए आपने अलग से रखे हैं छवि प्रबंधन के लिए, और वो कह रहे हैं क्या विज्ञापन से छवि बदल सकती है? ये वो नेता हैं जो सिर्फ अच्छे लगते हैं जब माहौल अनुकूल हो, विपरीत परिस्थितियों में धाराशाही हो जाते हैं। और एक और बात कह रहे हो कि आपने कि वो कह रहे हैं कि बहुत बड़ा बजट निकाल कर रखा है।
है ना। एक बड़ी पार्टी के बड़े नेता भी गेस कर रहे हैं कि कितना बड़ा बजट है, मतलब किसी को सही मालूम नहीं है। चार महीने तक आप प्रचार करेंगे, प्रधानमंत्री का उम्मीदवार तय नहीं है, उसमें Congress के पर्दे का उम्मीदवार कौन है वो पूछ रहे हैं, Congress अध्यक्ष का नाम नहीं है ये भी चिंता कर रहे हैं और कह रहे हैं सारा राहुल गांधी की एक ऐसी इमेज बनाने की का प्रयास किया जा रहा है।
देखिए रवीश, मुझे तो लगा था कि जेटली साहब एक वकील हैं, लेकिन वो जासूस भी हैं। उनको हमारी अंदरूनी जो भी हमारी सोच है, हम क्या हम खर्च करेंगे उसको भी, उसकी भी उनके पास जानकारी है।
किया आपने, हाँ
मैं उनको उसके लिए धन्यवाद देना चाहूंगा।
ठीक है, आप कह लीजिए, कह लीजिए, ठीक है, हाँ।
लेकिन सच्चाई यही है रवीश कि चमक से कोई चमत्कार नहीं होता है और इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण है इंडिया शाइनिंग।
हाँ। हाँ। हाँ।
क्योंकि देखिए राजनीति में जैसे Dilip Cherian ने भी पहले कहा था कि अंत में यहाँ आप मार्केटिंग कर सकते हैं, ब्रांड कर सकते हैं, लेकिन राजनीति में एक फर्क है और एक ये बड़ा फर्क है कि जैसे कहते हैं कि ब्रांड का जो सबसे जो खूबियत होता है वो होता है कि लोग आप पर विश्वास करते हैं या नहीं।
हाँ। हम्म
मर्यादा या छवि का मतलब है लोग आप पर विश्वास करते हैं या नहीं।
चलिए, हाँ।
आपने अच्छा काम किया हो वो जरूर, उसके बारे में भी आपको जरूर तरक्की मिलेगी, परंतु यदि राजनीति में यदि कोई भी नेता या कोई भी पार्टी पर लोग को भरोसा हो तो मैं समझता हूं कि वही आपका एक भविष्य में जाके वही आपको चुनाव अभियान हो या चुनाव के जो नतीजे आएंगे उसमें आपको सफलता मिलेगा।
हम्म जी। हाँ। हाँ। ठीक है, ठीक है,
मैं समझता हूं कि यहां पर इस वक्त क्योंकि माहौल बदलता है और ये बात सही है कि आज एक युवा पीढ़ी है और हमारे पास युवा पीढ़ी जो है उनके पास वो आजकल पढ़ते कम है, वो स्मार्टफोन्स पर या इंटरनेट पर या मोबाइल पर उनके पास जो न्यूज आते हैं, अलर्ट्स आते हैं, उस पर उससे उन पर ज्यादा लोग, लोगों का विश्वास है कि उनको प्रभावित किया जा सकता है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं समझता हूं कि ऐसे माहौल पर हर पॉलिटिकल पार्टी को एक आधुनिक जो एक, एक जो एक परिवर्तन हुआ है उसका, उससे कम से कम आप उससे दूर नहीं हट सकते, आप उसको नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं।
हाँ।
तो मैं समझता हूं कि काम सही होना चाहिए।
हाँ, आपने जो कहा कि चमक से चमत्कार नहीं होता है, आपने कहा चमक से चमत्कार नहीं होता, ये आपने कहा, ये किसके बारे में कहा आपने?
यदि आपने अच्छा काम किया हो, आपके नियत, आपकी नियत सही है, तब आप सफल। हाँ
नरेंद्र मोदी के बारे में कहा या राहुल गांधी के बारे में कहा?
बिल्कुल। देखिए मैं, मैं यहां पर साफ तरीके से मेरा निशाना, मेरा ना, मेरा नहीं, नहीं, मैं साफ तरीके से बोलूंगा, मेरा निशाना यहाँ पर भाजपा के जो प्रधानमंत्री के जो प्रतिद्वंदी है उनके तरफ है।
नाम मत लीजिए, हाँ ठीक है, हम्म हाँ, तो फिर हमें जो सवाल पूछने दीजिए आप।
और ये इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि, क्योंकि वो उनका जो पूरा जो प्रचार हो रहा है वो आज से नहीं, वो सालों से हो रहा है।
हाँ। हाँ।
उनको, उनकी जो पोजीशनिंग हुई है, उन पर जो पैसे खर्च किए गए हैं, उन, उनकी जो पीआर एजेंसी है, एक बहुत ही नामी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी है, मैं समझता हूं कि उससे लोगों को आप कुछ नहीं नहीं, देखिए एक मिनट, उससे आप लोगों को कुछ देर के लिए आप शायद उस पर कोई इंप्रेशन कर सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि लंबे दौर के लिए, नहीं नहीं एक मिनट रविश, लंबे दौर के लिए लोगों पर आप कोई भी इंपैक्ट नहीं ले आ सकते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म आपकी वाली पीआर एजेंसी मेरे गांव की है लगता है। नहीं, मेरे गांव से आई है लगता है। <laughs> मैं तो यही कह रहा हूं कि आप लोग जो ये गेस करते हैं वो बता दीजिए पब्लिक को, पब्लिक को बता दीजिए कि हमने इसको इनको हायर किया है, वो प्रोफेशनल लोग हैं। हाँ, मुझे ये बात बताइए ना, देखिए अरुण जेटली ने दो सवाल पूछा था कि चुनाव की अधिसूचना जारी होने के बाद प्रचार करना चाहिए था, आप खूब पैसे खर्च कर रहे हैं, ठीक है।
उसके लिए अंत में व्यक्ति में क्या, क्या उनमें विशेषताएं हैं वही गंभीर होगा।
एक सवाल वो भी कह रहे हैं, आपने कहा ना कि चमक से चमत्कार पैदा नहीं होता, मान लिया आपने नरेंद्र मोदी के, के लिए कहा, ये सही है। अरुण जेटली भी तो यही बात आपके राहुल गांधी के लिए कह रहे हैं कि आप छवि मैं नहीं तुम, तुम नहीं हम, हम नहीं, सबसे नहीं बदल सकते हैं छवि, क्योंकि विश्वसनीयता, अभी यहां सबको ही कह रहा था कि एक अपील फैक्टर होना चाहिए, उसकी कमी है। वो आप विज्ञापन से धुआंधार विज्ञापनों, इस पर जवाब दे दीजिए।
नहीं देखिए रविश,
हाँ,
हाँ मैं जल्दी से इसका जवाब देता हूं। देखिए बहुत फर्क है उनकी, उनका विचारधारा, उनका जिस तरीके से वो संपर्क करना चाहते हैं आम आदमी के साथ, और हमारा बहुत बहुत अलग है। देखिए उनका फोकस एक शख्सियत के साथ है, उनके, उनकी शख्सियत जो है नरेंद्र मोदी को वो ज्यादा वो चाहते हैं कि प्रचार में लाएं।
हम्म, आप आम आदमी के साथ नहीं हैं। हाँ, हम्म, हाँ,
हमारा भी यदि आप देखिएगा जो पहला ही जो कैंपेन शुरू हुआ है, इसमें आप देखिएगा हम बात कर रहे हैं हर, हर हाथ की हम शक्ति की बात कर रहे हैं, हर हाथ की तरक्की की बात कर रहे हैं।
हाँ, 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 ठीक है,
तो हम, हमारा सोच कुछ अलग है और हम एक समूह तरीके से किस तरीके से आवाम को आगे लेके जाएं।
हाँ, वो भी इंडिया की बात कर रहे हैं, वो भी इंडिया की बात कर रहे हैं।
हम, हम ये नहीं कह रहे कि एक आदमी के हाथ में कोई जादू की छड़ी है जिस जादू की छड़ी से हर चीज का कोई ना कोई विकल्प निकल आएगा।
असल में, असल में आप लोगों को लगता है कि ये नारे बहुत क्रिएटिव हैं, है ना? आप लोगों को लगता है कि ये नारे बहुत क्रिएटिव हैं, लेकिन बहुत पता नहीं चलता है कि देखिए, जैसे एक यूपी में, आप आलोक साहब, मैं ही आपसे जानना चाहता हूं कि ये जो नारे दिए जाते हैं, 2012 में Congress ने नारा दिया था कि 22 साल इन्हें दिया, 5 साल हमें दीजिए। इसी से मिलता जुलता नारा नरेंद्र मोदी आजकल कह रहे हैं देश के स्तर पर कि 60 साल उनको दिया, 60 महीने हमें दीजिए। जो पहले बीजेपी अटल बिहारी वाजपेयी के समय 40 साल उनको परखा, हमको परखो अब की बात। बात तो एक ही है, स्लोगन थोड़ा सा बदल जाता है, आम आदमी के जगह पे सबको शक्ति देने की बात आ जाती है। मैं आलोक जी जानना चाहता हूं कि आपके अध्ययन से कि इन विज्ञापनों से व्यक्ति कितना प्रमुखता पाता है और विचार कितना पीछे चला जाता है। वो सारे सवाल, वो सारे हकीकत, वो क्यों गायब हो जाते हैं या उनको भी लेकर पार्टियां इस तरह से आगे बढ़ती हैं, मतलब कितना घालमेल होता है। नलिन कह रहे हैं कि बिना विचार के आप व्यक्ति को आगे नहीं कर सकते, जो व्यक्ति है वो विचार का ही एक तरह से प्रोडक्ट है।
और प्रोसेस की बात करें।
प्रोसेस की बात कर रहे हैं।
देखिए रवीश जी, मैं आ, मैं इस बात से बिल्कुल सहमत हूं कि सबसे आगे आपको अपने विचार जरूर रखने हैं।
हम्म,
और जहां तक व्यक्ति विशेष की बात है तो व्यक्ति विशेष ज्यादा दिन तक लोगों के मन में नहीं रहता।
हम्म, हम्म,
अभी जो हम लोगों ने अध्ययन किया उससे यही पता चलता है कि इस रैली और इलेक्शन के बाद आपके पार्टी की टैली, इसमें कोई आपस में कोई रिलेशन नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म।
और एडवर्टाइजिंग से या विज्ञापन से अगर आप इलेक्शन जीतते होते तो शायद स्थिति कुछ और होती।
हम्म।
हमारे यहाँ विज्ञापन शुरू हुए आपके पॉलिटिकल एडवर्टाइजिंग में 1980 की बात है, जब इंदिरा गांधी जी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था।
हम्म।
उसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में भी राजीव गांधी जी ने इसको आगे बढ़ाया।
हाँ। हम्म।
एक्चुअल में हमें जो ये देखना है कि हम लोगों को प्रोडक्ट से या किसी भी इस चीज से हम उनका कंपैरिजन नहीं कर सकते।
हम्म।
एक तो पहली बात है कि प्रोडक्ट की अपनी लाइफ साइकिल होती है और जो सारे विज्ञापन प्रोडक्ट के लिए केंद्रित होते हैं वो आप लोगों पर इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि पॉलिटिकल एडवर्टाइजिंग में क्या है, एक Election campaign अगर चल रहा है तो उसमें समय सीमा की बाध्यता है, उन समय सीमा में आपको रिजल्ट देने हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब एडवर्टाइजिंग एजेंसी जो भी हमारे राष्ट्रीय ख्याति की, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति की जो भी आ रही है, उनको सबसे पहले ये देखना है कि उस पार्टी के विचार क्या आम लोगों तक पहुंच पा रहे हैं, और अगर आम लोगों तक पहुंच पा रहे हैं तो उसकी इफेक्टिवनेस क्या है।
हम्म। जो भी है, हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
अब दे, देखिए, जैसे कि अभी बात हो रही थी, बहुत अच्छा डिस्कशन चल रहा था कि अटल बिहारी वाजपेयी जी के जमाने में बहुत अच्छा कैंपेन उन्होंने लॉन्च किया इंडिया शाइनिंग का, और उसी के तर्ज पे Congress लॉन्च कर ही रही थी भारत निर्माण का, लेकिन उन्होंने थोड़ी सी बुद्धिमत्ता ये लगाई कि वो उनका गवर्नमेंट का कैंपेन ना होके उन्होंने अब फोकस जो है वो शिफ्ट कर दिया है राहुल गांधी जी पे।
हम्म। हम्म।
तो आपके जो अपील्स की बात हो रही थी, ये बिल्कुल अपील का बहुत बड़ा फैक्टर है, बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि अपील सिर्फ या तो पॉजिटिव होती है या तो निगेटिव होती है।
हम्म। हम्म।
मनुष्य जो है उसका लेफ्ट ब्रेन है और राइट ब्रेन है, उसके निर्माण में नेचर ने कोई चेंज नहीं किया है।
हम्म।
सोशल दृष्टि से देखिए, सामाजिक दृष्टि से देखिए, तो हमारे अगल बगल की सामाजिक चीजें काफी चेंज हुई हैं और मीडिया इन्हीं चेंजेस को आप तक पहुंचा रहा है। सोचने की क्षमता हमारी इंक्रीज हुई है, हमारी बढ़ी है, लेकिन जो आ, हमारा एक रैशनल अपील होता है या इमोशनल अपील होता है, वो आज भी अपील्स इन्हीं दो कैटेगरी में फॉल करता है।
ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आपको याद हो 2012 में मायावती जी ने खूब कैंपेनिंग किया और तमाम समाचार पत्रों में और यहां तक कि रेडियो और टीवी के माध्यम से उन्होंने ये लिखा कि हमने जो कहा वो हमने कर दिखाया।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो क्या हश्र हुआ उस कैंपेन का, ये आप देख रहे हैं।
हाँ, लेकिन उसमें मुलायम सिंह यादव का भी एक नारा था कि मुलायम मतलब मेरी मेडिकल डिग्री, मुलायम मतलब मेरे गन्ने की मिठास, मुलायम मतलब मेरे रोजगार की उम्मीद।
तो एडवर्टाइजिंग के बल पे आप इलेक्शन जीत रहे हैं ऐसा नहीं है। जी हाँ जी, तो तो वो वो जो वो जो नारे थे वो सारे नारे एकीकृत होके अब हो गए हैं, मन से है मुलायम और इरादे लोहा हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो ये जो नए कैंपेन्स आपको सामने दिखाई पड़ रहे हैं, ये आपके टाइम फ्रेम को दिखा रहे हैं कि साहब हम ऐसा नहीं है कि केवल इलेक्शन के लिए हम सामने आ रहे हैं, हम जनता के बीच ज्यादा समय तक रहना चाहते हैं।
ओके। ठीक है।
तो एडवर्टाइजिंग की इफेक्टिवनेस, अवेयरनेस लेवल जो है आपके कंज्यूमर की या जो वोट देने जा रहा है उसके अवेयरनेस लेवल को ये जरूर इंक्रीज करते हैं, बढ़ाते हैं, ये बिल्कुल मानना है मेरा।
हाँ। हाँ।
लेकिन मैं इस चीज से ताल्लुक नहीं रखता हूं कि ये कैंपेन्स क्या हमें इलेक्शन जीतने में मदद कर सकते हैं।
जिता देंगे। भाई।